सो हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। तो आज मैं जो टॉपिक लेकर के आया हूँ ये मल्टीप्लिकेशन ऑफ एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन से है। इसमें हम binomial से binomial को मल्टीप्लाई करेंगे। binomial का मतलब होता है कि जिसमें दो पद हों, है ना, टू टर्म। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। मान लीजिए जो सबसे पहला एग्जाम्पल लेते हैं हम इसमें, multiply two x plus y by three x square plus two x, ठीक है। ये हमने क्वेश्चन लिया है अपनी तरफ से। Multiply two x plus y by three x square plus two x. तो यहाँ पर आप इस प्लस को देखिए तो इससे आप पाएंगे कि इधर एक टर्म है, इधर एक टर्म है, यानी कि जो टर्म होता है वो प्लस और माइनस से आसानी से सेपरेट हो जाता है। तो दो टर्म आपको इसमें दिख रहे हैं, इसी प्रकार से एक टर्म इधर है और एक टर्म इधर है, दो टर्म आपको इसमें दिख रहे हैं। तो यहाँ पर हम गुणा करेंगे दो पद का दो पद से। चलिए फिर देखते हैं सोल्यूशन। सो, सबसे पहले आपको क्या करना है कि इसको ऐसे ही राइट कर लेना है, टू एक्स प्लस वाई एक ब्रैकेट में into three x square plus two x दूसरे ब्रैकेट में। सबसे पहले इसको आपको इसके साथ और इसके साथ मल्टीप्लाई कराना है, यानी कि ये वाला टर्म इस वाले टर्म और इस वाले टर्म में मल्टीप्लाई होगा। तो इसको ऐसे राइट कर लेंगे, देखिए टू एक्स, ये पूरा टर्म आप राइट कर लीजिए, three x square plus two x, ठीक है। ऐसे ब्रैकेट के साथ में आप ये पूरा राइट कर लीजिए। अब वापस से जो ये y बच गया ना, फिर से इसको राइट कीजिए प्लस साइन के साथ y, और फिर से ये पूरा टर्म राइट कीजिए three x square plus two x. अब जब आपने इतना कर लिया तो फिर से क्या करना है कि इसको इसके साथ मल्टीप्लाई कराना है। तो देखो टू थ्री जा कितना होगा, six, x into x square x cube. फिर यहाँ पर इसको इसके साथ मल्टीप्लाई कराना है, टू टू जा फोर। पहले साइन की अगर हम बात करें तो ध्यान से देखना आप, इसमें सारे साइन प्लस हैं, तो साइन की कोई भी चिंता करने की जरूरत नहीं है, साइन प्लस ही आएगा। तो plus into plus plus, two two जा four, x into x x square. यहाँ तक हो गया इसका काम। अब हम इसमें देखेंगे, जैसे यहाँ पर क्या लिखा है प्लस वाई, और यहाँ पे कितना प्लस थ्री एक्स स्क्वायर, तो प्लस इंटू प्लस प्लस, और ये हो जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर वाई। अब ध्यान से देखना, देखो यहाँ पर कोई नंबर लिखा नहीं है लेकिन वहाँ पर वन है, तो वन थ्री जा कितना होगा, वन थ्री जा थ्री होगा, तो इसीलिए वो लिखा रहे या ना लिखा रहे आएगा तो सेम ही नंबर ना, तो थ्री का थ्री आप राइट कर दोगे।
फिर यहाँ से आएगा plus into plus plus one two ज़ा टू एक्स वाई। तो आप यहाँ से देखोगे कि यहाँ पर क्या आ गया, six x cube plus four x square plus three x square y plus two x y. तो यहाँ पर ये हमारा आंसर आ गया। एक दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, है ना। Multiply three y square plus four x by two z square minus three x y. ध्यान रखना इस बार हमने क्या किया, यहाँ पर प्लस साइन लिया और यहाँ पर माइनस साइन ले लिया, थोड़ा सा बदलाव कर दिया। तो इसको जब मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा सोल्यूशन क्या आएगा वो देखते हैं। वापस से हमें देखो ये जो टर्म है ना ये वाला, ऐसे राइट करना है three y square plus four x एक ब्रैकेट में इंटू, सो यहाँ पर ऐसे लिखेंगे three y square plus four x into two z square minus three x y, ठीक है, इतना राइट कर लेंगे। अब इतना राइट करने के बाद क्या करना होगा आपको, सबसे पहले इसको इस टर्म में मल्टीप्लाई कराना है, ठीक है। तो three y square into two z square minus three x y, एक बार तो अब इसके साथ हो जाएगा, फिर अब इसको इसके साथ मल्टीप्लाई कराना है तो plus four x into two z square minus three x y, ठीक है। अब जब हम इतना कर लेंगे तो बस हमें केवल मल्टीप्लाई कर देना है। तो चलो देखते हैं कैसे। ये जो थ्री है ना, थ्री टू जा सिक्स, साइन देखो प्लस प्लस है तो कोई दिक्कत नहीं है, साइन प्लस ही आएगा। थ्री टू जा सिक्स, ये वाई स्क्वायर है और ये जेड स्क्वायर है, तो दोनों ही सेम सेम नहीं है, तो फिर वाई स्क्वायर का वाई स्क्वायर हो जाएगा और जेड स्क्वायर का जेड स्क्वायर हो जाएगा। अब यहाँ पर देखो, यहाँ पे प्लस साइन है और यहाँ पर माइनस साइन है, तो प्लस इंटू माइनस माइनस आ जाएगा। ये थ्री है और ये थ्री है, थ्री थ्री जा नाइन। यहाँ पर वाई स्क्वायर है और यहाँ पर एक्स वाई है, तो एक्स को एक्स से ही राइट कर देंगे। वाई के पावर टू है और वाई के पावर वन है, तो वाई के पावर थ्री हो जाएगा, पावर ऐड हो जाते हैं। अब तो इसका हमारा काम हो गया। अब हम इसकी बात करते हैं। तो यहाँ पे प्लस फोर एक्स है और यहाँ पर प्लस टू जेड स्क्वायर है, तो साइन प्लस प्लस है, यानी कि plus into plus plus, four two जा कितना होगा, फोर टू जा एट, एक्स को एक्स ही राइट कर लेंगे और जेड स्क्वायर को जेड स्क्वायर ही राइट कर लेंगे।
अभी यहाँ पर प्लस साइन है और यहाँ पर माइनस साइन है तो plus into minus minus four three जा ट्वेल्व, एक्स यहाँ पर है और एक्स यहाँ पर है तो क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर, यहाँ पर जेड है, सॉरी यहाँ पर वाई नहीं है, यहाँ पर वाई है तो क्या लिख देंगे वाई, ठीक है। तो इस प्रकार से आपने देखा कि इसका जो मल्टीप्लिकेशन बनेगा वो क्या बनेगा, six y square z square minus nine x y cube plus eight x z square minus twelve x square y, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि इसमें आपको कुछ समझ में आया होगा। तो आप एक काम करो, उसको राइट कर लो, तब तक हम आगे कुछ और एग्जाम्पल बता देते हैं। तो अभी हम एक एग्जाम्पल और लेते हैं, three multiply two x y plus two by four x cube minus plus three y square. इस बार मैं माइनस यहाँ पे ले लेता हूँ, ठीक है, इस बार मैं माइनस यहाँ पे ले लेता हूँ, बाकी सब क्या रहेंगे, प्लस रहेंगे। तो देखेंगे इनको कैसे मल्टीप्लाई करना है। सोल्यूशन, तो यहाँ पर आ जाएगा minus two x y plus two एक ब्रैकेट में एन टू, एक ब्रैकेट में आ जाएगा four x cube plus three y square एक ब्रैकेट में। अब यहाँ पर जब मल्टीप्लाई करेंगे तो ध्यान देना, यहाँ पर सबसे पहले क्या है कि एक टर्म ये है, एक टर्म ये है, तो पहले इससे इस पूरे टर्म में मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो इसको आप ऐसे राइट कर लीजिए, minus two x y bracket open four x cube plus three y square, यानी ये पूरा जो है एक साथ में राइट कर लीजिए। अब जब ये हो जाएगा हमारा, तो हम इस वाले टर्म को इसमें मल्टीप्लाई करेंगे, तो मतलब देखो इसका साइन प्लस है तो यहाँ पर लगाइए प्लस टू इंटू ये पूरा टर्म राइट कर लीजिए, four x cube plus three y square. अब क्या करना है ना, अब हमें मल्टीप्लाई कराना है। तो आप देखो यहाँ पर माइनस साइन है और यहाँ पर प्लस साइन है, तो minus into plus minus four two four जा एट, एक्स यहाँ पर है और यहाँ पर एक्स क्यूब है तो x raise to the power four, y यहाँ है, यहाँ पे नहीं है तो सिंपली वाई राइट कर देंगे। इसी प्रकार से यहाँ पे माइनस साइन है और यहाँ पे प्लस साइन है, तो plus into minus minus two three जा सिक्स, यहाँ पर एक्स है तो एक्स राइट कर देंगे, y into y square y cube. अब यहाँ पे प्लस की बात करेंगे तो देखो यहाँ प्लस है और अंदर भी प्लस है, तो साइन तो बदलने वाला है नहीं, तो plus into plus plus two four जा eight x cube plus into plus plus two three जा सिक्स वाई स्क्वायर, ठीक है। तो ये इसका हमारा क्या आ जाएगा, मल्टीप्लिकेशन का आंसर आ जाएगा। तो इतना आप राइट डाउन कर लो, फिर एक और एग्जांपल लेते हैं। इस बार सबका साइन थोड़ा बहुत माइनस कर लेते हैं ना, ये पूरा टर्म का जो साइन है वो माइनस कर लेते हैं।
So multiply minus two x plus three x square, यहाँ पे माइनस कर लेते हैं, by four x plus seven x y. तो ये हमारे पास एक अलजेब्रिक एक्सप्रेशन है binomial बाई binomial का। यहाँ भी दो टर्म है और यहाँ भी दो टर्म है। इधर क्या है कि minus two x minus three x square और इधर है four x plus seven x y. इसको हमें आपस में मल्टीप्लाई कराना है, तो देखते हैं इसका आंसर क्या आएगा। अभी सबसे पहले आपको ऐसे ही राइट कर लेना है, क्या, minus two x minus three x square into, इधर राइट कर लेना है four x plus seven x y. तो जब एक बार हमने इतना राइट कर लिया तब क्या होगा, देखो पहले आप इसको इस पूरे टर्म के साथ मल्टीप्लाई कराओ, है ना, ये पूरा four x plus seven x y. तो राइट कैसे करेंगे, ऐसे माइनस टू एक्स ये वाला पहले राइट कर लेंगे, फिर ब्रैकेट ओपन करेंगे four x plus seven x y. इतना राइट करने के बाद में जब यहाँ पर आएँगे तो देखो इसका साइन माइनस है, तो जो साइन होता है हम वही लगाते हैं, तो यहाँ माइनस है तो यहाँ माइनस लगा देंगे, three x square four x plus seven x y. अब जब हम इसको यहाँ पर मल्टीप्लाई कराएँगे तो देखो ये वाला ना इसके साथ मल्टीप्लाई होगा, minus into plus minus two four जा एट एक्स स्क्वायर, फिर minus into plus minus two seven जा फोर्टीन एक्स स्क्वायर, एक्स यहाँ पर है, एक एक्स यहाँ पर है, तो एक्स स्क्वायर इंटू वाई, ये हो गया इसका। अब यहाँ पे चलेंगे तो देखो minus into plus minus three four जा ट्वेल्व एक्स क्यूब, एक्स के पावर यहाँ पर है, एक्स के पावर वन यहाँ पर है, यहाँ पर दो, यहाँ पर वन, ऐड करेंगे कितना होगा थ्री। अभी इस माइनस को इस प्लस के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो minus into plus minus three seven जा ट्वेंटी वन, एक्स स्क्वायर यहाँ पर है, एक एक्स यहाँ पर है, तो कितना हो जाएगा थ्री एक्स क्यूब हो जाएगा। वाई यहाँ पर नहीं है, यहाँ पर है तो केवल केवल वाई आएगा। तो इस प्रकार से हमने क्या देखा यहाँ पर कि अगर इधर इधर का साइन माइनस है और हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं प्लस और प्लस में, तो सबके साइन क्या आ जाएँगे, माइनस आ जाएँगे। ठीक है, तो आप ये हमारा आंसर हो गया। आप वीडियो को पॉज करके इनको राइट डाउन कर लीजिए। तो उम्मीद करता हूँ कि आपने इसको राइट डाउन कर लिया होगा। अगर ये वीडियो आप लोगों को हेल्पफुल लगा है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। इसी प्रकार के वीडियो लेके मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।